क्या सच में खेसारी भैया का agreement खत्म हो चुका है? आइए प्रूफ के साथ में समझने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। बनाइए लास्ट तक, बाकी चैनल पर नया है तो चैनल को subscribe कर सकते हैं। देखिए, हमने इंटरनेट पे एक आर्टिकल पढ़ा है, देख सकते हो आप लोग, और उस आर्टिकल में सारी सच्चाई लिखा हुआ है कि agreement खत्म हुआ है कि नहीं हुआ है। और मैं इस आर्टिकल आर्टिकल का सच्चाई बताने जा रहा हूं। शायद बहुत लोगों को समझ में नहीं आया होगा और ये पढ़ने के बाद में लग रहा होगा कि agreement खत्म हो चुका है, लेकिन जब बढ़िया से पढ़ेंगे आप लोग तो आप सबको समझ में आएगा कि सच्चाई कुछ और है। देखिए, मैं बड़े ही आसान भाषा में समझा देना चाहता हूं कि इस आर्टिकल में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि खेसारी भैया का agreement खत्म हो चुका है। मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस आर्टिकल को पढ़ेंगे, बढ़िया से पढ़ेंगे, क्योंकि हिंदी में है और सारी हिंदी सबको समझ में नहीं आती है बाबू, ठीक है। हमने कम से कम पंद्रह बार पढ़ा है तब जाके थोड़ा मोड़ा समझ में आया है, ठीक है। ऊपर आप सब पढ़ सकते हैं, वो agreement के बारे में लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है। मेन पॉइंट मैं आप सबको बता देना चाहता हूं, जिसको लगता है कि खेसारी भैया का agreement खत्म हो गया है, खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि मेरे सूत्रों के हिसाब से ये पता चला है कि अगली सुनवाई मार्च महीने में है, उसके बाद में तब जाके सारी बात फाइनल होगा, ठीक है। अभी खेसारी भैया का गाना क्यों रिलीज हुआ हो रहा है, इसका वजह यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है, ठीक है। ग्लोबल म्यूजिक द्वारा ये विरोध करने के बाद कि इस तरह का निर्देशन उसे सीधे प्रवर्धन की मांग करने की अनुमति नहीं देगा। कहने का मतलब जो दिया है, जैसे ग्लोबल पहले क्या करता था, गाना रोक दिया था खेसारी भैया का, गाना डिलीट भी करवा दिया था और बहुत सारा अभी तक गाना आया भी नहीं है, ठीक है। आप सबको पता होगा, बॉलीवुड भोजपुरी का गाना नहीं आया है, बेलल रोटी गाना नहीं आया है, बहुत सारे गाना नहीं आया है। तो इस पे क्या बोला है, मांग करने की अनुमति नहीं देता है, ऐसा करने की अनुमति अदालत अब नहीं देता है। न्यायमूर्ति न्यायालय ने कहा कहा कि कंपनी एक आवेदन दायर करके अदालत के माध्यम से कार्यान्वयन की मांग कर सकती है। अगर उसको लगता है कि हाँ ये गाना गलत तरीके से रिलीज किया जा रहा है, जो भी है जैसे भी है, और कंपनी गाना रिलीज कर सकती है, तो उसको क्या करना है, एक आवेदन की मांग करने की अनुमति, आ, आ, एक आवेदन दायर करके अदालत के माध्यम से, अदालत के माध्यम से ही वो जो है गाने को रोक सकता है। इसके अलावा कोई चारा नहीं उसके पास में, ठीक है, अभी तक जब तक ये सुनवाई नहीं हो जाती है। ये लिखा हुआ है इसमें, आप लोग पढ़ सकते हैं। और खेसारी भैया ने अदालत में ये कहा था कि ये मेरा गाना रोक दिया गया है, जिसकी वजह से मैं बहुत से कंपनियों मुझे गाना नहीं दे रही है, मतलब जो भी है सारी बात इसमें लिखा हुआ आप लोग पढ़ सकते हो। तो ये बात है। बाकी अगली सुनवाई मार्च महीने में है, उसके बाद में क्या होगा कैसे होगा, तब जाके जितने भी खेसारी भैया के प्राइवेट गाने हैं, चाहे बॉलीवुड भोजपुरी से हो, चाहे बहुत सारे कंपनी से हो, एस फार भोजपुरी से हो, तो ये सब म्यूजिक कंपनी का गाना आएगा। ये है सच्चाई। यहाँ पे इससे कहीं ये नहीं लिखा हुआ है कि अब khesari Lal Yadav agreement से फ्री हो गए हैं, ठीक है। तो आपको समझना पड़ेगा, ये पढ़ोगे समझ में आएगा। ये हिंदी में है सारा, हिंदी में उतना बढ़िया समझ में नहीं आता क्योंकि यहाँ पे कहीं परवर्धन वर्धन लिखा हुआ है तो उसका मतलब कार्यान्वयन होता है, तो हिंदी बड़ा भास्ट है बाबू, प्योर हिंदी बोलने में समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो यही है कि अब डायरेक्ट गाना वो नहीं रोक सकता है, ना डिलीट करवा सकता है, ना रिलीज करने से रोक सकता है। अगर उसको ऐसा करना है तो उसको अदालत जाना पड़ेगा, वहाँ पे अदालत में एक निवेदन दायर करके उसको वहाँ से अनुमति लेना पड़ेगा, तब जाके हो सकता है, ठीक है। यही लिखा हुआ है यहाँ पे। बाकी आप सबका क्या मानना है comment करके बताओ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मारो और चैनल को subscribe करो। नमस्कार।